Hi guys welcome to my channel तो आज का वीडियो है अभी इलेक्शंस आ रहे हैं तो VOTER ID में अगर आपका पास VOTER ID है और उसमें करेक्शन करना है या चेंजेस करना है तो अगर उसमें कुछ नंबर गलत है, नेम गलत है, मोबाइल नंबर अपडेट करना है तो कुछ भी चेंजेस करने के लिए आज के वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूँगा स्टेप बाय स्टेप कौन से पोर्टल में जाना है और कैसे उसको चेंज लॉगिन करके कैसे चेंजेस करने हैं वो मैं बताऊँगा। मोबाइल नंबर कैसे चेंज करते हैं। वीडियो यूज़फुल होने वाला है। इलेक्शन आने से पहले ये चेंजेस करवा लीजिए, आप ये चेंजेस करके बेनिफिट्स ले लीजिए।
तो सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में जाना है, VOTER ID CORRECTION या VOTER ID SERVICE PORTAL जो भी है ना, उसके ऊपर टाइप करना है। VOTER ID CORRECTION डाल दीजिए, जो पहला ऑप्शन आएगा voter I D E I C government dot in, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। मोबाइल ऐप में भी कर सकते हैं, लेकिन ये मैं सिस्टम में आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो ये लॉगिन करने के बाद ये पेज खुलेगा VOTER SERVICE PORTAL, जिसमें आप देख सकते हैं फॉर्म सिक्स, फॉर्म सेवन। तो जब फॉर्म एट के ऊपर जब क्लिक करोगे तो लॉगिन आईडी मांगेगा, तो आपका मोबाइल नंबर डालिए और पासवर्ड डालिए। अगर आपको पास पता नहीं है तो फॉरगॉट पासवर्ड दे के नया पासवर्ड रीसेट मंगा लीजिए, कैप्चा डाल के लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद ये पेज लॉगिन हो जाएगा और ये पेज स्क्रीन खुल जाएगा। एप्लीकेशन फॉर सेल्फ या other electoral, other electoral select कीजिए। EPIC नंबर की जगह पे आपका जो VOTER ID के ऊपर जो नंबर रहता है उसको एंटर कीजिए। उसके बाद सेलेक्ट कीजिए करेक्शन के लिए शिफ्टिंग ऑफ Residence जो भी है, करेक्शन ऑफ एंट्रीज, अगर नेम वगैरह करेक्शन है, मोबाइल नंबर करेक्शन, तो एक इसके लिए सिलेक्ट कीजिए। करेक्शन ऑफ एंट्रीज के ऊपर क्लिक कीजिए। उसके बाद ओके कर लीजिए। जैसे ही आप ओके कर लीजिए तो ये पेज खुल जाएगा और इसमें आपको आपका कॉन्स्टिट्यूशनसी, मतलब जो भी आपका असेंबली का कॉन्स्टिट्यूशनसी है उसका डिटेल्स दिखेगा। जैसे कि ये मेरा बेलगाम निप्पानी का है तो वो दिखेगा। और उसको आपको नेक्स्ट के ऊपर जब क्लिक कर दोगे तो आपको आपका नेम का डिटेल्स यहाँ पे आएगा। आपको एप्लीकेंट नेम फिल करना है, वोटर EPIC नंबर जो VOTER ID के ऊपर जो नंबर रहता है वो फिल करना है। और इसमें आपको ऑप्शन मिलेंगे Aadhaar, self, father's name, email ID जो भी है। सेल्फ के ऊपर क्लिक कीजिए, मोबाइल नंबर और एंटर के ऊपर कीजिए। एप्लीकेशंस करेक्शन, जो ये चीज़ मेन है, आपको नेम करेक्शन करना है, जेंडर करेक्शन करना है, डेट ऑफ बर्थ जो भी है, तो नेम के ऊपर अगर करेक्शन कर तो नेम के ऊपर क्लिक कर लीजिए। नेम के ऊपर क्लिक करने के बाद ये जो नेक्स्ट स्टेप एनेबल हो जाएगा। और नेक्स्ट स्टेप एनेबल होने के बाद अगर आपको दूसरा कोई ऑप्शन भी कर सकते हो, अगर आपको फर्स्ट नेम क्या है और करेक्ट नेम क्या है वो डालना है, और उसके साथ वो जो नीचे आएगा वो लैंग्वेज में आएगा, और उसके साथ ये सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स रहता है, आधार, इंडियन पासपोर्ट या पैन, इसमें से कोई भी एक फोटो, फोटो वाला प्रूफ डाल दीजिए और चूज़ फाइल के ऊपर अटैच करके आपका लोकेशन फिल करके कैप्चा फिल करके सबमिट कर दीजिए, प्रीव्यू एंड सबमिट।
जैसे ही प्रीव्यू एंड सबमिट करके दोगे तो आपको एक टिकट नंबर आएगा। ये प्रोसेस आप ऐप में भी कर सकते लेकिन ऐप में मुझे नहीं पता है। और जैसे ये प्रीव्यू करोगे तो ऐसा एक पीडीएफ बटन डाउनलोड हो जाएगा। जो भी आप करेक्शन के लिए देता है उसका डिटेल्स यहाँ पे शो। वीडियोस अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कीजिए। अगर ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए और ये वीडियो सबके साथ शेयर कर लीजिए। थैंक यू, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।